हां मुके लेटर्स खबर कहां से आ रही है सर एक बहुत ही बड़ी खबर ये आ रही है कि शोयता के माइक आफ ना करने की वज़ा से पहले तो 111 लोगों को और अब पूरे भारत वासियों को उसकी सीक्रेट बाते पता चल चुकी है हैं शोयता का माइक इसके अलावा और कोई खबर दूसरी यूपी से एक मार पिटाई की खबर आ रही है यूपी से योगी चार लोगों स्प्राइश वान वाले हिंद्व कर किया और उसकी ने बता के बाता कि इता रही हं घुरे actors को हीँ तुम गयार वे बादेश योगी टारगेट किण्य धर कट инृ했습니다 टू इन्नोसेंट सेकुलर मुसलिम्स ओवर अ कम्यूनल फाइट नहीं नहीं सर अभी तक की इंवेस्टिगेशन के हिसाब से इसमें किसी तरीके का कोई कम्यूनल एंगल नहीं पाया गया है लगता है अब आर एंडी टीवी में तेरा भी टाइम पूरा हो चुका है कर लेटर विजवाओं क्या नहीं नहीं सर मैं लिखता हूं ना अटेंशन मतलों मैं लिख दूंगा चलो मैं भी अपने काम पर लग जाता हूं इस खबर के प्राइम टाइम के बाद से आपको पता चल गया होगा कि इस देश का माइनॉरिटी खत्रे में हैं बिल्कुल भी सुरक्षि नहीं है और खास कर कि योगी सरकार के अंडर दर का महल कितना ज्यादा है माइनॉरिटी के अंदर इसका अंदाज़ा आप लोग लगा सकते हैं मैं हूं रेबीच कुमार आरेंडी टीवी से हाँ मुकेस लेटेश कबर कहां से आ रही है सर राजस्थान में दो लड़कों ने एक लड़की की दिन धाले गोली मारके हत्या कर दी राजस्थान वहां तो कॉंग्रेस की सरकार है ना हाँ एरे यार अच्छा मरने वाली लड़की हिंदू है या मुसलिम सर उससे क्या मतल न्यूस आर्टिकल में सारी डीटेल भी कि नहीं हीं चुक होइब यह हिंदू है सर ठेली तो आचा अपरकास्ट है कि लोगर कास्ट हो लोगर कास्ट है अच्छा और वो मारनेवाले लड़के अपरकास्ट हैं नाइने सर लड़के तो दोनों मुसलिम हैं तौसीफ और एहमद नाम है तौबा तौबा सारा मूझ खराब कर दिया यार मुकेस एक तो राजिस्थान में हैं बीडेपी को टारगेट नहीं कर सकते और दूसरी सबसे बड़ी बात मारने वाले माइनोरटीज हैं वो बिचारे पहले से इतने डरे हुए हैं और इस खबर के बाद से डर का महौल और भी जादा बढ़ जाएगा पर खबर तो छापनी पड़ेगी अच्छा अब ध्यान से सुन हैडलाइन में सिर्फ इतना लिख दियो कि इस इलाके में दो लड़कों ने एक मेर्दापूर वेब सीरीज दे की उसके बाद लड़की को गोली से उड़ा दिया कल तेरे घर एक लेटर आएगा और परसों से तु छुट्टी मनाने जा सकता है क्यासा लेटर सर रिजाइनेशन का यू आर फायर फ्रम आर एंडी टीवी नो सर बट क्यों झाली टीवी